ओ भाई मारो मुझे मारो मारो मुझे मारो मारो।
दोस्तों, किस्मत बदलने का इंतजार हर किसी को रहता है, लेकिन बहुत ही कम लोग ऐसे होते हैं जिनके सपने हकीकत में बदल जाते हैं। आजकल सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म लोगों को अपने सपनों को सच करने का जरिया बना हुआ है, जहां रातों दिन कोई भी शख्स फर्श से अर्श तक पहुंच जाता है। इंटरनेट उन लोगों के लिए वरदान की तरह साबित हुआ है जो अपना हुनर पूरी दुनिया को दिखाना चाहते हैं। खासतौर पर आज की युवा पीढ़ी तो इसे प्रतिभा मंच के तौर पर इस्तेमाल कर रही है, क्योंकि इंटरनेट की पहुंच आजकल लगभग हर घर तक हो गई है। ऐसे में किसी भी वीडियो को इंटरनेट पर वायरल होने में ज्यादा वक्त नहीं लगता। इसके साथ ही हुनर वालों को उनके कदरदान भी भारी संख्या में मिल जाते हैं। और आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे ही लोगों से मिलवाने वाले हैं जो इंटरनेट की वजह से रातों रात स्टार बन गए। तो चलिए शुरू करते हैं और मिलवाते हैं आपको कुछ इंटरनेट सेंसेशंस से। भुवन बड़ियाकर। पश्चिम बंगाल के एक छोटे से कस्बे में बादाम बेचने वाले भुवन के गाने kaacha badam की सोशल मीडिया पर खूब चर्चा हो रही है।
আয় বাদাম হাসে পালো মাথা ছিঁড়ে চুলে সিটি গলে চুড়ি মালা দিয়ে মোবাইলে বডি ভাঙা দিয়ে বাদাম মোবাইলে বডি গুলো পাঁচ টাকা দাম।
आम लोगों से लेकर सेलिब्रिटीज तक इंस्टाग्राम पर जमकर इस गाने पर रील्स बना रहे हैं। इस गाने के सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद भुवन रातों रात स्टार बन गए। हर तरफ kaacha badam के साथ साथ भुवन की भी चर्चा होने लगी। बड़े बड़े लोग अब भुवन से मिलने आ रहे हैं। उनकी पॉपुलैरिटी काफी ज्यादा बढ़ चुकी है। आपको बता दें कि भुवन पश्चिम बंगाल के कुरालगुरी गाँव के रहने वाले हैं। भुवन को तो पता भी नहीं था कि वो kaacha badam गाकर इंटरनेट सेंसेशन बन चुके हैं। उन्हें इसका अंदाजा तब हुआ जब दूर दराज से लोग उनसे मिलने पहुंचने लगे। लोगों ने भुवन के साथ वीडियो बनाकर शेयर करना शुरू कर दिया। इस तरह भुवन की पॉपुलैरिटी तेजी से बढ़ने लगी। भुवन लोगों को अपनी ओर आकर्षित करने के लिए सुर में kaacha badam गीत गाया करते थे। बांग्ला में वो एक मोहल्ले की महिलाओं से अपील करता है कि अगर आपके पास कोई टूटा फूटा फोन है, आपके हाथों की टूटी बाला या रोल्ड गोल्ड की टूटी हुई चेन है तो आप मुझे दे दें और बदले में कच्चा बादाम ले जाएं। सोशल मीडिया पर इस गीत को लाखों लोगों ने पसंद किया। हर कोई इस गाने पर अपने अंदाज में फेसबुक, यूट्यूब और इंस्टाग्राम पर रील्स बना रहा है। भुवन बताते हैं कि दस वर्षों से वो मूंगफली बेच रहे हैं। बोरे में भरकर मूंगफली लेकर घर से निकलते हैं और घूम घूम कर उसे बेचते हैं। पिछले दिनों वो गाना गाकर मूंगफली बेच रहे थे, तभी एक शख्स ने उन्हें एक बार फिर से पूरा गाना गाने के लिए कहा। जब वो गाने लगे तो उसने फोन में उसे रिकॉर्ड कर लिया। इसके बाद तो देखते ही देखते ये गाना लाखों लोगों के मोबाइल फोन में पहुंच गया। इसके साथ ही भुवन भी मशहूर हो गए। दोस्तों, गली गली घूमकर और गाना गाकर मूंगफली बेचने वाले भुवन बेहद ही साधारण परिवार से ताल्लुक रखते हैं। आपको बता दें कि एक महीने में भुवन महज दो से तीन हजार रूपए ही कमा पाते हैं। उनकी कुल संपत्ति चालीस हजार रूपए है। हालांकि भुवन हाल ही में एक म्यूजिक वीडियो में भी नजर आए हैं, लेकिन ये बड़े दुख की बात है कि अब तक उन्हें एग्रीमेंट का एक पैसा भी नहीं दिया गया है। दरअसल दोस्तों, भुवन ने स्टूडियो में kaacha badam गाना गाया था, लेकिन इसके पैसे उन्हें नहीं मिले। इस गाने के लिए उनके साथ सिक्सटी फोर्टी परसेंट का एग्रीमेंट हुआ था, पर उनके हिस्से का एक भी पैसा उन्हें आज तक नहीं मिला। भुवन से कहा गया कि उन्हें पैसा मिल जाएगा, लेकिन कब तक इस बारे में कुछ नहीं पता। और ये विडंबना है कि ऐसे लोगों के टैलेंट के दम पर म्यूजिक कंपनियां अपनी जेब भरने में लगी हुई हैं। raanu mandal. दोस्तों, हमारी लिस्ट में अगला नाम है raanu mandal का। रेलवे स्टेशन पर एक प्यार का नगमा है, भाई मुझसे तो अच्छा ही गाती हैं ये।
एक प्यार का नगमा है।
ये गाकर रातों रात वायरल हुई raanu mandal को शायद आप लोग भूले नहीं होंगे, और जो लोग भूल गए उन्हें मैं याद दिला दूं कि raanu mandal एक समय अपने पेट की भूख मिटाने के लिए रेलवे स्टेशन पर गाती थी, जिससे लोग उन्हें कुछ पैसे देते थे और वो अपना गुजर बसर कर पाती थी। इसके बाद सोशल मीडिया पर उनके एक वायरल वीडियो ने उन्हें रातों रात स्टार बना दिया। raanu mandal के इस टैलेंट को अतेंद्र चक्रवर्ती नाम के एक शख्स ने पहचाना। अतेंद्र ने raanu mandal के इस वीडियो को सोशल मीडिया पर पहली बार शेयर किया था। तब किसी को नहीं लगा था कि raanu mandal की आवाज इतनी लोकप्रिय हो जाएगी, लेकिन raanu mandal का ये वीडियो सोशल मीडिया पर ऐसा वायरल हुआ कि raanu mandal की इस आवाज को आम लोगों के साथ देश के बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज ने भी काफी सराहा। बस फिर यहीं से शुरू हुआ raanu mandal का रेलवे स्टेशन से बॉलीवुड तक का सफर। raanu mandal की आवाज को बॉलीवुड में पहला मौका बॉलीवुड सिंगर व अभिनेता हिमेश रेशमिया ने दिया। रानू ने हिमेश रेशमिया की एक फिल्म के लिए तेरी मेरी कहानी नाम का गीत रिकॉर्ड किया था, जिसे लोगों ने काफी पसंद किया था। अपनी आवाज से दुनिया भर में लोकप्रिय हुई raanu mandal बंगाल के नादिया जिले के रानाघाट की रहने वाली हैं। raanu mandal की शादी मुंबई के रहने वाले बाबुल मंडल के साथ हुई थी। raanu mandal के जीवन में मुसीबतों की शुरुआत तब हुई जब शादी के कुछ माह बाद ही उनके पति की मौत हो गई। तब raanu mandal फिर से अपने गांव रानाघाट में आकर रहने लगी। मुंबई से पति की मौत के बाद रानाघाट लौटने के बाद उनके परिवार के किसी भी सदस्य ने उनकी मदद नहीं की। तब raanu mandal अपना पेट पालने के लिए महज 20 साल की उम्र में एक क्लब में गाना गाने लगी। लेकिन दूसरी ओर समाज व परिवार के लोगों के दबाव के कारण raanu mandal ने क्लब में गाना छोड़ दिया। क्लब छोड़ने के बाद raanu mandal के हालात काफी खराब हो गए। अब उनके पास एक समय का भोजन करने के भी पैसे नहीं थे। तब खुद का पेट पालने के लिए raanu mandal ने रानाघाट के रेलवे स्टेशन पर गाना गाना शुरू कर दिया और इसके बाद यहीं से इनका ये वीडियो वायरल हो गया और ये रातों रात इंटरनेट स्टार बन गए। इसके बाद उन्हें बॉलीवुड के फिल्म प्रोडक्शन हाउस व कई जगहों से गाने के लिए ऑफर आने लगे। इसके बाद वो लगातार सुर्खियों में बनी रहीं और कई सारे रियलिटी शोज में भी उन्होंने शिरकत की। लेकिन रातों रात वायरल हुई raanu mandal अब अचानक से कहीं गायब हो गई हैं। उन्हें न ही किसी रियलिटी शो में देखा जाता है और न ही किसी गाने की रिकॉर्डिंग में। दरअसल स्टार बनने के बाद raanu mandal के तेवर काफी बदल गए थे। कई बार उन्हें फैंस के साथ बदतमीजी करते देखा गया तो कई बार मीडिया के साथ। हिमेश रेशमिया के साथ भी रानू की लड़ाई को लेकर खबरें सामने आई थी। उनके इस व्यवहार की वजह से उन्हें काफी ट्रोल भी किया गया था और साथ ही उनके ऊपर कई मीम्स भी बनाए गए थे। सोशल मीडिया पर लोग उन्हें घमंडी कहने लगे। वहीं अब माना जा रहा है कि उनके इसी रवैये के चलते उन्हें कोई भी काम देने को तैयार नहीं है। सोशल मीडिया पर भी लोग उन्हें देखना पसंद नहीं कर रहे हैं। तभी तो कहा जाता है दोस्तों, स्टारडम और सक्सेस को संभाले रखना हर किसी के बस की बात नहीं है। shdav dirdo। raanu mandal की तरह ही वायरल वीडियो से इंटरनेट पर धूम मचाने वाले अगले पायदान पर हैं सहदेव। दोस्तों, इनका गाया हुआ गाना जाने मेरी जाने मन, बचपन का प्यार कभी भूल नहीं जाना रे, आपने जरूर सुना होगा।
जाने मेरी जाने मन, बचपन का प्यार मेरा भूल नहीं जाना रे।
ये गाना कुछ ही दिनों में सोशल मीडिया पर इस कदर छाया कि हर सेलिब्रिटीज, नेताओं और आम लोगों ने इसे गुनगुनाना शुरू कर दिया। सोशल मीडिया पर सिर्फ एक गाना गाकर हर तरफ सनसनी मचाने वाले सहदेव छत्तीसगढ़ के सुकमा जिले के रहने वाले हैं। इनका स्कूल के दिनों में गाया गाना बचपन का प्यार सोशल मीडिया पर इस कदर छाया कि सिर्फ एक गाने के बदौलत इनकी चर्चा पूरे देश में होने लगी। लेकिन इनका नाम लोगों की जुबान पर तब चढ़ा जब फेमस इंडियन म्यूजिशियन और रैपर बादशाह तक इनका गाना पहुंचा। बादशाह सहदेव के गाने से इतने प्रभावित हुए कि उन्होंने तुरंत सहदेव से वीडियो कॉल पर बात की और मिलने के लिए चंडीगढ़ बुला लिया। इनकी आवाज पर म्यूजिक के साथ गाने को दोबारा क्रिएट कर पूरे देश में इनके गाने को पहचान दिलाई। इसके बाद बादशाह ने इन्हें अपने साथ गाना गाने का ऑफर भी दिया। बादशाह से मिलकर वापस आने के बाद छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल तक ने सहदेव के गाने को सुना और फिर उनसे मुलाकात की। बस इसके बाद बॉलीवुड सेलिब्रिटीज से लेकर राजनीतिक हस्तियों तक सहदेव की पहचान बन गई। जोमैटो बाय सोनू। दोस्तों, फूड डिलीवरी कंपनी जोमैटो के डिलीवरी बॉय सोनू के एक वायरल वीडियो ने उन्हें घर घर पहचान दिला दी थी। अपनी प्यारी मुस्कान के साथ सवालों का जवाब देने वाले सोनू के स्माइलिंग फेस को जोमैटो ने अपने ट्विटर हैंडल की फोटो भी बनाया। अगर आप लोग भूल चुके हैं तो आपको याद दिला दें कि सोनू का ये वायरल वीडियो एक टिकटॉक यूजर दानिश अंसारी ने बनाया था, जिसमें वो सोनू से कुछ सवाल कर रहे हैं और सोनू बेहद ही प्यारी मुस्कान के साथ उनके सारे सवालों का बेबाकी से जवाब दे रहे हैं। इस वीडियो में दानिश उनसे उनकी सैलरी के बारे में पूछते हैं तो वो बताते हैं कि उन्हें बारह घंटे काम करने के एवज में प्रतिदिन साढ़े तीन सौ रुपए मिलते हैं, लेकिन वो कंपनी के साथ बेहद खुश हैं। जब उनसे पूछा गया कि क्या कुछ खाने के लिए भी मिलता है तो वो कहते हैं कि हाँ, जो ऑर्डर कैंसिल हो जाता है वो उनका हो जाता है। स्माइल करते सोनू के वीडियो को लोगों ने काफी पसंद किया।
तो भैया आप जोमेटो में कितना पैसा कमा लेते हो?
साढ़े तीन सौ।
साढ़े तीन सौ डेली का?
इंसेंटिव लगा के।
इंसेंटिव लगा के?
और वो चंद ही घंटे में पूरे देश में वायरल हो गए। इस वायरल वीडियो के बाद उन्हें कई कंपनियों ने अपने ऐड के लिए ऑफर भी किया था। हालांकि वायरल होने के बावजूद भी सोनू की जिंदगी में कोई बहुत बड़ा परिवर्तन नहीं आया और वो आज भी पहले की तरह ही अपनी जिंदगी जी रहे हैं। संजीव श्रीवास्तव। सोशल मीडिया के माध्यम से अपने टैलेंट से खास पहचान बनाने वालों की लिस्ट में अगला नाम है dabbu uncle, यानी कि संजीव श्रीवास्तव का। dabbu uncle 2018 में अपने एक डांस वीडियो से चर्चा में आए थे। ये डांस उन्होंने अपने साले की शादी समारोह के दौरान किया था। उसके बाद उनका ये वीडियो ऐसा वायरल हुआ कि वे रातों रात इंटरनेट सेंसेशन बन गए। दोस्तों, संजीव श्रीवास्तव भोपाल के भाभा इंजीनियरिंग कॉलेज में प्रोफेसर पद पर कार्यरत हैं। अपने साले की शादी में उन्होंने दिल बहलता है मेरा आपके आ जाने से इस गाने पर डांस किया था और उसके बाद ये डांस सोशल मीडिया पर ऐसा वायरल हुआ कि आम जनता से लेकर बॉलीवुड तक इनके डांस की थिरक पहुंच गई। गोविंदा, सुनील शेट्टी से लेकर अर्जुन कपूर, रवीना टंडन, दिव्या दत्ता तक ने उनके डांस की तारीफ की थी। वायरल होने के बाद dabbu uncle को काफी सारे ऐड के ऑफर भी आए और कई सारी कंपनीज ने उन्हें अपना ब्रांड एम्बेसडर भी बनाया। आज dabbu uncle मस्ती के साथ अपनी जिंदगी जी रहे हैं। तो दोस्तों, ये थे इंटरनेट पर रातों रात वायरल होने वाले कुछ लोग। आपका इन सभी में से फेवरेट कौन है, हमें comment करके जरूर बताएं। बाकी आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं ऐसे ही एक अमेजिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए बने रहिए Insight Rahasya के साथ।